हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम मार्केट के रिलेटेड कुछ न्यूज़ आ रही है उनको हम कवर करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि आगे का जो मार्केट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा। अब देखिए, जो सेंटा रैली मार्केट में चल रही है वो तो चल रही है, लेकिन आज मार्केट आप देख सकते हैं किस वे में क्लोज हुआ है, एक नेगेटिव पॉइंट के साथ। हमने आप लोगों को क्या बोला था कि सेंटा रैली मार्केट में फेल भी हो सकती है। हो सकता है कि मार्केट में अभी दो दिन बचे हैं, चार दिन बचे हैं, ये हफ्ते के दो दिन और आने वाले हफ्ते के दो दिन, ठीक है, एक तारीख या दो तारीख, ऐसा बताया गया था कि सात दिन रहेंगे, पाँच दिन या दो दिन वो। तो इससे हो सका कि अगर चार दिन में बड़ी गिरावट आ गई, ठीक है, तो सेंटा क्लॉज की जो रैली है वो फेल भी हो सकती है। तो इसलिए हमने पहले बोला था कि फिफ्टी फिफ्टी चांस है, भाग भी सकता है मार्केट, गिर भी सकता है, इसे पॉसिबल पूरा नहीं माने। और आज का अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो अठारह हज़ार एक सौ बाईस पर क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था अठारह हज़ार एक सौ बत्तीस, ओपन होता है अठारह हज़ार चौरासी रुपये पचहत्तर पैसे, हाई लगाता है अठारह हज़ार एक सौ तिहत्तर और लो लगाता है अठारह हज़ार अड़सठ। तेजी गिरावट, फिर तेजी फिर गिरावट, फिर तेजी फिर गिरावट, मतलब काफ़ी वोलेटाइल भी हमें देखने को मिला आज का मार्केट। अब आगे जैसा भी अपडेट आएगा मार्केट के रिलेटेड हम ज़रूर आपको कवर करेंगे। अभी सबसे पहला अपडेट क्या आ रहा है वो देख लेते हैं। दोस्तों, मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है, और ये अपडेट जो है आज मॉर्निंग का है, आप देख सकते हैं। और हमने आप लोगों को बताया था कि जब आरबीआई के मिनट्स जारी हुए थे तो हमने पूरा पीडीएफ डाउनलोड करके बताया था कि कितने जनों ने दोस्तों रेट हाइक के फैसले में यस बोला है और कितने जनों ने रेट हाइक के मतलब रेट हाइक करना है या नहीं उसके पर्पस में ना बोला है, ठीक है, हमने बताया था पूरा पीडीएफ के माध्यम से। अब यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है मनी कंट्रोल के साइड पे कि एमपी, एमपी जो मॉनेटरी पॉलिसी के जो मेंबर हैं उन्होंने कुछ हिंट दिया है रेट कट्स के 2023 में। क्यों? क्योंकि ग्लोबली जो ग्रोथ है हमारी, ठीक है, वो कंसर्न बनी हुई है। अगर हम रेट बढ़ाते ही जाएंगे ना तो हमारी जो जीडीपी या जो इकोनॉमी, जो हमारी ग्रोथ है वो ग्लोबली लेवल पे बहुत कम हो जाएगी, जिससे हमें परेशानी हो सकती है। तो ऐसा बताया जा रहा है कि कुछ मेंबर ऐसे हैं जिन्होंने नहीं बोला, कुछ क्या एक ही मेंबर है, ठीक है, जो हमने पीडीएफ के माध्यम से आपको बताया था, उन्होंने बोला था कि हमारा जो रेट है, ठीक है, वो अब हम हाइक नहीं करते। इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारा जो इन्फ्लेशन है, हमारा जो महंगाई का आंकड़ा है जो आया था दिसंबर मंथ का, तो सॉरी नवंबर मंथ का दिसंबर में, वो कम आया था एक्सपेक्टेशन के हिसाब से भी, और उसके साथ ही अगर देखें तो जो हमारा टोल रेट है उसके अंदर भी आ गया था। लेकिन टोल रेट वाला जो सिस्टम है ना दोस्तों, दो परसेंट से छः परसेंट, वो मंथली बेसिस वाला कंसिडर नहीं किया जाता है। एक क्यू का मतलब मान लीजिए अभी क्यू थ्री का जब यहाँ पर, अ, महंगाई का जो नंबर निकल के आएगा, ठीक है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर का, ये तीन महीने का दोस्तों दो परसेंट से छः परसेंट के बीच में रहना चाहिए, तब काम की बात होगी। मंथली बेसिस पे इसको कंसीडर नहीं किया जाता है, ठीक है, और या ईयरली बेसिस पे इसको कंसीडर कर लिया जाएगा कि अगर ईयरली बेसिस पे आंकड़ा जब आएगा मार्च में जब पता चलेगा कि लास्ट मार्च में क्या था, अब मार्च में क्या है। अगर वो बीच में रहेगा तो अच्छी बात रहेगी। तो यहाँ पर भी ऐसे ही बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पाँच से सात दिसंबर में जो मॉनेटरी पॉलिसी आई थी उसमें जो मतलब फैसले लिए गए, अब उसके बाद जो आने वाली दिशा फरवरी में फरवरी में भी ये यही टाइम फ्रेम देखा गया है, शायद इसी टाइम फ्रेम पे फरवरी में भी आने वाली मॉनेटरी पॉलिसी, तो उसमें क्या क्या फैसले लिए जाएंगे इसके ऊपर ऑलरेडी दोस्तों हमने आप लोगों को अपडेट कर दिया है। और यहाँ पर भी जैसे बताया गया है कि जो वर्मा जी है, ठीक है, जयंत वर्मा साहब, उन्होंने खाली दोस्तों इस रेट हाइक को अपने फेवर में नहीं रखा है। इसके कंसर्न में उन्होंने क्या बोला है कि हमारी जो ग्लोबली इकोनॉमी है वो थोड़ी कमज़ोर हो सकती है अगर हम आगे भी रेट हाइक करेंगे तो, जिसके लिए दोस्तों उन्होंने हाँ नहीं बोला, उन्होंने ना बोला है। तो एक प्रकार से हमें हिंट मिला है कि शायद आने वाली फरवरी में रेट हाइक हो सकता है। बाकी उसके बाद उसके बाद जो भी मॉनेटरी पॉलिसी आएगी उसमें रेट को कट भी करना पड़ेगा। अगर बढ़ाते चले गए और हद से ज़्यादा बढ़ा दिया तो प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि आपने देखा होगा जब कोरोना आया था ना, तो कोरोना से पहले जो रेट हाइक था वहाँ तक हम पहुँच चुके हैं, वहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। और अगर यहाँ से और ऊपर जाएंगे तो हम प्रॉब्लम में भी आ सकते हैं। खैर जैसा भी होगा हम ज़रूर आपको अपडेट करेंगे। तो यहाँ पर आ चुके हैं इन्वेस्टिंग के साइट के ऊपर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 12 दिसंबर को आया था सीपीआई इन्फ्लेक्शन का नंबर वो 5.88% था, फोरकास्ट था 6.40 और प्रीवियस में आया था 6.77, तो प्रीवियस से भी कम आया था, अनुमान से भी कम आया था। अब उसी के साथ साथ यहाँ पर बताया गया है दोस्तों कि जो दिसंबर मंथ का आंकड़ा है वो आएगा 12 दिसंबर को, वो 12 जनवरी को, ठीक है। तो फोरकास्ट फिर से लगाया गया है 6.40% का और प्रीवियस में आया तो दोस्तों 5.88% था। अगर इससे नीचे आया तो ठीक है, अगर इन दोनों के बीच में आया तो भी ठीक है, लेकिन अगर 6.40 के ऊपर आ गया तो परेशानी हो सकती है, ठीक है। तो देखेंगे आगे क्या रहेगा और आगे जैसा भी अपडेट आएगा हम ज़रूर आपको कवर करेंगे। अब सेकंड पॉइंट देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हम आ चुके हैं लाइव मिंट की साइट के ऊपर और लाइव मिंट की साइट के ऊपर एक ग्लोबली ब्रोकरेज हाउस है जिनका नाम है एम के ग्लोबल, ठीक है। एम के ग्लोबल का बोलना है कि दिसंबर 2023 तक, मतलब यहाँ से ठीक एक साल बाद, मतलब जो आने वाला 2023 है उसको आप पूरा मान लीजिए, वहाँ पर 19,500 निफ्टी जा सकता है, सेंसेक्स 64,500 जा सकता है, ठीक है। मतलब ये जो इन्होंने टारगेट दिया है एक प्रकार से, लेकिन शब्द भी यहाँ पर लाइकली यूज़ किया है कि ये हो सकता है, ठीक है। लाइकली का मतलब ये होता है। और ये अपडेट कब आया है, और ये अपडेट जो है ना दोस्तों आज ही के दिन हमें आते देखने को मिला है। एम के ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विस इसका पूरा नाम देखने को मिलता है। अगर ऐसा होता है तो काफ़ी बढ़िया हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। खैर आगे जैसा भी अपडेट आएगा मार्केट के रिलेटेड हम तो ज़रूर आप लोगों को अपडेट करेंगे। चलिए कुछ पॉजिटिव अपडेट और देखते हैं। जो अभी देखें वो एक प्रकार से पॉजिटिव अपडेट ही है मार्केट के लिए।
इन्वेस्टिंग की साइट के मैं फिर से लाया हूँ और डाउ जोन का परफॉर्मेंस दिखा रहा हूँ। देखिए हमारा मार्केट अभी क्लोज हो चुका है ना, तो हमारा मार्केट क्लोज हो चुका है, उसके बाद भी एक पॉजिटिव वे में ट्रेड करा है तैंतीस हज़ार पाँच सौ पे। लेकिन जब यूएस मार्केट ओपन हो जाएगा, अभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जब लगभग सात बज रही, तो अभी यूएस मार्केट ओपन नहीं हुआ। तो आप जब यूएस मार्केट ओपन होना लगभग दस ग्यारह बजे आप डाउ फ्यूचर को ज़रा एक बार ट्रैक करना, उसके अकॉर्डिंग आपको पता चलेगा कि हमारा मार्केट कैसा कल ट्रेड कर सकता है। क्योंकि आप देख सकते हैं ये भी काफ़ी बुलेट में देखने को मिला था, एकदम पूरा फ्लैट हो चुका था। आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ये ऊपर गया भी था, फिर नीचे आया, फिर फ्लैट हो गया। मतलब फ्लैट जो रहा ना डाउ जोन यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसके कारण क्या हुआ दोस्तों कि हमारा मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा फ्लैट हमें देखने को मिला। अब यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि किस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है। अभी अगर एक अच्छा खासा पॉजिटिव वे में क्लोज होता है, एक बड़ी मतलब दो तीन सौ पॉइंट, वो दो तीन सौ पॉइंट डाउ जोन में भी अगर आ जाती है, नैस्डैक भी अगर पॉजिटिव वे में क्लोज होता है तो हमारे लिए बढ़िया रह सकता है। कल का दिन एक अच्छा रह सकता है एक्सपायरी वाला डे, ठीक है। चलिए, क्योंकि कल मंथली एक्सपायरी भी है, वीकली भी है। मंथली में दोस्तों बहुत सारे जन रोल ओवर करेंगे अपनी पोजीशन को, जिसने ओवरनाइट ले गया वो मॉर्निंग में काटने की कोशिश करेगा, तो कल मार्केट काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो यहाँ पर इंडियन करेंसी के हिसाब से अगर मैं डॉलर प्राइस की मैं बात करता हूँ तो डॉलर प्राइस में हल्की सी हमें गिरावट देखने को मिली है। अब इसको मजबूत रखने के लिए, मतलब हमारी इंडियन करेंसी को मजबूत रखने के लिए आरबीआई ने दोस्तों अक्टूबर मंथ में बहुत फॉरेन एक्सचेंज किया है। मतलब जो हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रखा जाता है वो इसीलिए रखा जाता है कि जब हमारा करेंसी अगर वीक हो डॉलर के मुकाबले तो उसको इंटरनेशनल मार्केट में बेचा जाए। वो अगर बेचें तो क्या होगा कि हमारा जो करेंसी है वो स्टेबल रहेगा, मतलब ज़्यादा नहीं गिरेगा। तो इसी के कारण हम यहाँ तक बने हुए हैं। और टारगेट भी बताया गया है 83 तक का कि 2023 तक 83 डॉलर तक यहाँ तक हमें देखने को मिल सकता है डॉलर का प्राइस। अगर इतना होगा तो हमारा इंडियन करेंसी वीक होगा। खैर वो तो अब आगे होना ही है, क्योंकि हम देखते हैं कि लास्ट एक साल में, एक साल पहले देख सकते हैं पिचहत्तर रुपये के आसपास ये ट्रेड करता था, पिचहत्तर डॉलर के आसपास, अभी आ चुका है तिरासी। कितने परसेंट बढ़ा है दोस्तों? ये बढ़ा है लगभग दस परसेंट। यहाँ पर दस परसेंट दिख रहा है, यहाँ पर मात्र आठ पॉइंट दिख रहा है। लेकिन कोई कंपनी हमारे यहाँ पर बिजनेस कर रही है और उसको विदेश में माल बेचना है तो उसके लिए टैक्स देना पड़ता है, इंपोर्ट ड्यूटी देना पड़ती है, एक्सपोर्ट ड्यूटी देना पड़ती है, तो वो लाखों करोड़ों में रहती है, ठीक है, लाखों करोड़ों में रहती है। तो जब उसको ये दस परसेंट के हिसाब से या आठ डॉलर के हिसाब से कंपेयर किया जाता है ना, या कैलकुलेट किया जाता है, तो वो बहुत बढ़ जाती है, जिसके लिए दोस्तों ये हमें प्रॉब्लम में लेकर आती है। हमारी जो ग्रोथ, जो जीडीपी है, वो प्रॉब्लम में आ जाती है, ठीक है। तो ये अगर यहाँ से और बढ़ेगा तो हम इसीलिए प्रॉब्लम में आएंगे। अब एक प्रकार से क्रूड ऑयल को नज़र में डालते हैं।
उसी के साथ साथ दोस्तों अगर मैं क्रूड ऑयल की मैं बात करता हूँ, आज एक क्रूड ऑयल में आधे परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली और वो 83.87 पे हमें देखने को मिल रहा है। तो क्रूड ऑयल अगर मान के ये चलिए कि 75 से 85 के अगर बीच में ट्रेड कर रहा है तो हमें कोई दिक्कत नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि इससे हमारा जो इंपोर्ट बिल है वो कम होगा और जो कंपनियां इसको अपना इम्पोर्टेंट रॉ मटेरियल मानती है, ठीक है, उसके लिए भी, उनके लिए भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पर अपडेट रहेगा। और यहाँ पर अगर हम इंडेक्स वाइज परफॉर्मेंस देखें कि आज कौन से इंडेक्स का कैसा परफॉर्मेंस रहा, तो निफ्टी में, बैंक निफ्टी में आज हल्की सी गिरावट रही, ऑटो आज मजबूत रहा तो काफ़ी। फाइनेंस की अगर मैं बात करता हूँ ना तो फाइनेंस में पूरा ही गिरावट हमें देखने को मिला और फाइनेंस का ज़्यादा वेटेज रहता है दोस्तों निफ्टी में, सबसे बड़ी बात यह है। एफएमसीजी भी आज पॉजिटिव वे के साथ क्लोज हुआ। आईटी में हल्की सी गिरावट देखने को मिली, मीडिया में तेज़ी, मेटल में हल्की सी गिरावट, फार्मा में आधे परसेंट की गिरावट और रियल एस्टेट में भी दोस्तों हमें गिरावट देखने को मिली। मतलब सभी इंडेक्स की अगर मैं बात करूँ ना तो एक परसेंट के नीचे ही सबने परफॉर्मेंस किया, तेज़ी में भी और गिरावट में भी। कोई एक इंडेक्स अगर एक अच्छा परफॉर्मेंस कर देता तो मार्केट एक पॉजिटिव वे में क्लोज होता। खैर देखेंगे आगे जो भी अपडेट आएगा। अभी इतने सारे हमें पॉइंट देखने को मिले मार्केट के अकॉर्डिंग और आगे जैसा भी अपडेट आएगा हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।